हेलो एरीवान आज हम इस वीडियो में जामिले इसलामी कोड से लैटेस में जो भी नोटिस अन अपडेट्स आ रखा है उसके बारे में डिटेल में डिस्क्स करेंगे आपको इसके लिए गूगल पर जाना और सर्च कर लेना है जैसे जब सर्च करेंगे तो इसके या फिर जो अड्मिसन ले चुके हैं या फिर अपकामिंग में अड्मिशन लेंगे उनकी फिजिकल क्लासे या उफ्लें क्लासे को लेकर अगर बात करें तो फाइनली अस्टार्ट होना शुरू हो चुका है जिसमें कल मुझे एक स्टूडेंस अपडेट मिला है बाकी कोर् क्लासे कभी भी स्टार्ट करते जाएगी नौर्मली नोटिफिकेसान या अकाडमी कलेंडर में जामिय का यही था कि आपके फर्स्ट अगस्ट से स्टार्ट करी जाएगी लेकिन अभी कुछ का पहले से स्टार्ट भी करा जाएगे तो आप थोड़ा से अपडेट इडिए मतलब फिजिकल क्लासे या अफ्लें क्लासे को लेकर क्योंकि आपके अडमिशन हो चुके हैं हाँ यह है कि अब बहुत से रहे से बच्चे हैं जो सेकंड लिस्ट रहने का इंतियार कर रहा है तो उनके पास सिवाए वेट करने का कोई आप्सन नहीं पहली बात आपके कभी यह भी आ सकते हैं मगर हां यह कि आप मान कर चले कि आप मोहरमबाद ही बाकी कोर्स बाकी अडमिशन फ़र्मिलिटी जो है मोहरमबाद ही कंप्रेट करा ले जाए चलिए नेक्स अकर हम बात करें आपर सेकंड जो अप्रेट्स है वह होस्तस को लेकर क्योंकि बहुत सारे अगर जानिक बात इस स्क्रूल करते हम quiero निछ आने यह आप देखिए अपर रेक आ यहां ने के लिए ऌcस्ट होस्तोर्ड को सब्सक्राइब्लिट sorting ऐख है क्लिक यहाँ पर बाइस के भाड़ेंके कहा है यह पれफारे में सारे यहाँ से मिल जाका जो मुझे दिख रहा है अ तो हॉस्टल अलाट में बिसके लिए नौर्मली कुछ भी नहीं तो जामे का एट लिस्ट अड्मिशन के दो से थ्री मन्स बाद मतलब आप मानकर चले कि सब्तंबर अक्टूबर के आस बसमें आपको हॉस्टल एड्मिशन प्रोसेस स्टार्ट करी जाएगा उससे पहले मुस्किल होगा यह तरना समझ मागिया यानि हॉस्टल का बस स्टार्ट होगा उपें चाहाओ ब्वाइच के लिए मैं बताजना आपको इंकम सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए बाकी तो मार्क स्टेट वगरा हो गई नॉर्मली इंकम और मेरिट के बेस पर आपको हॉस्टल जामे मिलते हैं और डिस्टेंस के बेस ठीक है उसी के सबसे मेरिट बनते हैं नेक्स अगर बात करें तो यह हॉस्टल औ दे देते हैं यहां पर जब इसके वेबसाइट पर फिर से आएंगे यहां पर एक तो यह कि जो भी स्टुटिन अड्मिसल ने रहे हैं घामे का तो इसका प्कूर्स बी कर लिजेगा जो भी स्टुट्न अगर चेक करते रहा हैं स्कूलिंग का सेकंड लिस्ट आया, थर्ड लिस्ट भी नहीं है, अगर सीट्स वेकेंट होंगे तो थर्ड लिस्ट आएंगे, वह यह दिस्टेंस फॉर्म का last date है, 31 जुलाई, जो बच्चे अभी तक नहीं फिल के वह फिल कर लें, last date, बाके distance mode में भी admission process स्टार्ट कर दिया पहले BCOM का start किया गया है, जो भी online offline चूज किया है, वो उनके अप सुनके admission स्टार्ट कर देगा है, ज्यादा detail के लिए बहतर है कि आप एक बार जाम में जाए, distance admission का process बस ही है कि पहले form feel किये, जो feel कर लिए नहीं किये, वो अभी भी कर सकते है form feel, उसके बाद आपके document verification होग हाँ, यह मैं बताना चाहूँगा कि जामे के distance वाले candidate को वो facility नहीं है, जो normally entrance qualify करके, जामे मेड मिलते हैं, जिसे की hostel facility, library facility, यह सब distance वाले candidate को नहीं दे आता है, इवन campus visit से भी उनको रुका जाता है, मतलब, वेड़ी पिंड करता है, बर आपके campus में अलॉर्ड नहीं होता है जो भी student 24 के लिए प्रेप्रेशन करना चाहते हैं, जिनका dream EMU जामे है, वो student फग भी हाप में, चाहिए वो be honest political science, geography, sociology, psychology, bb.com, bl.lv, वो EMU का हो या जामे का, even schooling का, यानि की 6, 9, 11 का प्रेप्रेशन करना चाहते हैं, वो student फग भी हाप में online coaching चलाया जा रहा है, हाला कि हमारे जो student select हुए, वो community proof पर जाकर चेक कर सकते हैं, और लडी मैंने short video बनाकर आपको inform भी क्या है, तो जो कोई भी student 24 में चाहिए, जो जोईन करना चाहते है, online coaching, बड़े अधंग से आपको तयार किये जाएंगे, कि इस बार काफे सारे है, मतलब पिछले साल से इस बार मेरा real coaching का इस बार में चाहिए, इस बार में चाहिए, जादा आ रहा है, तो फोली आने विल साल में और भी जादा आएंगे, कि day by day करके हम चीज़ों को improve कर रहे है, quality content, सारी चीज़ों कर रहे है, ताकि हमारे student जादा जादा select हो, बाकि इस से कोई भी doubts होता है, coaching जोईन करने के लिए वीडियो के description box में number है, detail ले सकते हैं, thank you